Namaskaram. Tarrasch variation की अगर हम बात करें तो बहुत ही फेमस लाइन है, बहुत सारे ग्रैंड मास्टर्स ने उस पर बहुत सारा कंट्रीब्यूशन किया है। लेकिन उसका जो अपडेट वर्जन आया हुआ है जो कि Daniil Dubov खेलते हैं Dubov Tarrasch के नाम से ही magnus carlsen उसको नाम देते हैं और ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वेरिएशन है। सो, ये जो गेम हुआ था ये Daniil Dubov और डॉक्टर डिंग यानी ding liren के बीच हुआ था और सेमीफाइनल फाइनल का जो फ़र्स्ट डे था lindores abbey रैपिड टूर्नामेंट का जो कि मैग्नस टूर का एक बहुत ही बड़ा टूर्नामेंट है ऑनलाइन खेला जा रहा है और chess ट्वेंटी फोर ने उसको ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं और बाकी जो भी अरेंजमेंट है वो magnus carlsen ने किया हुआ है बहुत उसमें कंट्रीब्यूशन किया हुआ है। सो actually देखा जाए तो इस टूर्नामेंट में जो गेम्स हो रहे हैं बहुत ही अच्छे हो रहे हैं और फाइनली अभी जो बारह प्लेयर के बाद से बच बच के जो लास्ट के चार प्लेयर बचे हैं मतलब Daniil Dubov Ding Liren Hikaru Nakamura और magnus carlsen इन चारों के बीच जो सेमीफाइनल था फ़र्स्ट डे उसका ये फोर्थ गेम है एक्चुअली डुबो और लिरेन के बीच। सो फाइनली उसमें हुआ ये कि पहले तीन गेम में दोनों ने एक एक गेम जीता और एक ड्रॉ हो गया मतलब इस गेम पर सब कुछ डिपेंडेंट था। सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गेम था और उसमें ding liren वाइट से खेल रहे थे और डुबो ब्लैक से। और डुबो ने इसके पहले बहुत बार बोला है कि मुझे चाइनीज़ प्लेयर के अगेंस्ट खेलने में बड़ी दिक्कत होती है, बहुत बार मैं one blue move blunder type positions भी खेल लेता हूँ। सो ये एक उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट गेम था और उन्होंने उस वक्त वही ओपनिंग चूज़ किया जो उन्होंने मैग्नस के अगेंस्ट भी चूज़ किया था और ये उनका फेवरेट ओपनिंग भी है। सो हम उसको देखते हैं कि क्या होता है Dubov Tarrasch, राइट। सो स्टार्ट करते हैं हम। D four, knight F six, C four, E six, knight F three, D five, G three. अब देखा जाए तो जो ये स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको हम कैटालन सिस्टम के नाम से जानते हैं, इनमें बहुत कुछ फेमस है, जैसे कि आप early D cut C four खेल सकते हो, या फिर आप मेन लाइन में जा सकते हो बिशप ई सेवन के बाद, या फिर आप बिशप बी फोर भी खेल सकते हो, बहुत कुछ है इसमें। और सभी मुझे लगता है बहुत ज़्यादा खेला हुआ है अगर हायर टूर्नामेंट्स की हम बात करें तो। लेकिन यहाँ पर जी थ्री के बाद डुबो ने सी फाइव खेला। आ, बीच में एक ऐसा वक्त भी था जहाँ पे मुझे लगता है कि ताराश को उतना अच्छा पॉपुलैरिटी नहीं था और ज़्यादा में ज़्यादा या तो ड्रॉ मिलता था या फिर वाइट ने बहुत सारे अच्छे रास्ते ढूंढ लिए थे जिसमें उसके पास कम से कम स्लाइट बेटर पोजीशन हमेशा रहती थी। लेकिन आफ्टर सी फाइव यहाँ पर बिशप जी टू खेला, C into D four, castle, bishop to C five. ये एक्चुअली अलग सिस्टम है, मतलब जो मूव ऑर्डर है वो एग्जैक्टली वैसा नहीं जा रहा है जो कि नॉर्मली ताराश में होता है, because ताराश में आप जब भी सी फाइव पहले खेलते हो लाइक ऑन दिस पोजीशन, तो वाइट हमेशा सी डी ई डी मार के फिर bishop G two, knight C six, knight C three और ये वेरिएशन खेलते हैं। ये ज़्यादातर पॉपुलर है ताराश में। लेकिन इस गेम में थोड़ा मूव ऑर्डर अलग हो रहा है because after bishop G two उन्होंने सी डी मारा, short castle, bishop to C five, knight into D four, और यहाँ पे आके उन्होंने नाइट सी सिक्स खेला जिसमें नाइट बी थ्री।
Bishop to B six, C D, E D and then knight C three. अब देखा जाए तो घूम फिर के वैसी पोजीशन आ गई है जिसमें जो है बिशप सी फाइव जब खेलते हैं तो नाइट बी थ्री खेला हुआ है। आप शायद आपको ये ध्यान आ गया होगा कि नॉर्मली जो ताराश का कंटिन्यूएशन होता है उसमें बिशप ई सेवन पे खेलते हैं, बट डुबो dubov Tarrasch में वो क्या करते हैं कि बिशप सी फाइव आके बिशप बी सिक्स पे बिठाता है और उसमें उसका मेन आइडिया ये होता है कि बिशप इस डायगोनल पे बहुत अच्छा लग रहा है। सो, यहाँ पे डी फोर खेला ब्लैक ने, knight A four, short castle and then rook E one. यही सेम गेम हुआ था magnus carlsen और डुबो के बीच। हालाँकि उसमें बिशप जी फाइव पहले आ चुका था, bishop G five rook E eight और फिर रुक ई वन खेला था और वो गेम एक्चुअली सी फोर से स्टार्ट हुआ था, but but with different move order भी वो एग्जैक्टली वैसे ही पोजीशन आया था इसमें। सो, यहाँ पे रुक ई एट खेला और फाइनली बिशप जी फाइव आ गया। मतलब आफ्टर थर्टींथ मूव अब सेम वैसा ही पोजीशन आ गया जैसा कि magnus carlsen और daniil dubov के बीच हुआ था। और आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि magnus carlsen जब भी वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए खेलते हैं तो उनको जो हेल्प करने वाले ग्रैंड मास्टर होते हैं, मतलब उनकी जो टीम होती है जिनको कि हम सेकंड्स के नाम से जानते हैं, उनमें daniil dubov भी रहते हैं। सो एच सिक्स खेला यहाँ पे, bishop into F six, queen into F six and finally यहाँ पे जो है magnus carlsen ने मैग्नस ने एक्चुअली नाइट बी सिक्स पहले मारा था। आ, मतलब उस पोजीशन में ऐसा हुआ था कि जब एच सिक्स खेला तो knight B six, A B six, bishop into C six, B C six, bishop F six, queen F six and queen into D four, ये एक्चुअली गेम हुआ था। और आ, कल भी जब मैंने एनालिसिस देखा था तो मैग्नस का गेम होने के बाद जब उन्होंने ये लास्ट गेम के बारे में अपना व्यू बताया था तो उन्होंने बोला था कि एक्चुअली ये लग रहा है कि व्हाइट एक पॉन अप है और अच्छा खासा पोजीशन है, लेकिन queen D eight is the main trick, क्योंकि आ, इसमें अगर आप आप सोचेंगे, और मुझे लगता है उन्होंने क्वीन सी थ्री खेला था जहाँ तक मुझे याद है गेम में, सी फाइव में भी, और ये पोजीशन आई थी एक्चुअली गेम में जहाँ पे आ, कि भले ब्लैक जो वो एक पॉइंट डाउन है लेकिन उसके पास एक स्ट्रॉन्ग बिशप है जो बी सेवन पे आने के बाद ये बहुत बहुत ही बहुत अच्छा लग रहा है और खासकर आपके पास फिएंचेटो बिशप नहीं है। सो, उस एक पॉन के बदले उनके पास कॉम्पेंसेशन है और ये कंप्लीटली एक अच्छा पोजीशन है खेलने के लिए, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं है। सो daniil dubov उसी उसी वेरिएशन को कंटिन्यू कर रहे थे, बट एक्चुअली हुआ ये गेम में कि बिशप इंटू एफ सिक्स मारा उन्होंने, queen into F six and then rook A C one खेला। ये एक नया वे है इसको खेलने का because उन्होंने पॉन एक्सेप्ट नहीं किया और ऑब्वियसली उनको पता होगा कि उसमें जो है ब्लैक के पास कॉम्पेंसेशन है। हालाँकि रुक सी वन जो है वो उतना स्ट्रांग नहीं था, वो एक डुबियस मूव लग रहा था फिलहाल। यहाँ पे डी थ्री खेल दिया ब्लैक ने और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एफ टू पे, सॉरी एरोज थोड़े कभी कभी एफ़ टू पे फिलहाल थ्रेट है और या तो अभी आपके पास ई थ्री खेलना पड़ेगा या तो आपको नाइट इंटू बी सिक्स मारना पड़ेगा, इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन है। सो उन्होंने नाइट इंटू बी सिक्स मार दिया, A cut B six and queen D three. Finally यहाँ पे जो है रुक इंटू ए टू एक ऑप्शन आप देख सकते हो कि ये एक पॉसिबिलिटी है हमेशा। आ, लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो क्वीन डी थ्री की जगह उनके पास एक्चुअली ई डी थ्री भी ऑप्शन था, लाइक जिसमें ई डी थ्री के बाद अगर आप rook into E one, queen into E one और अभी आप ए टू मारते थे तो उसमें एक प्रॉब्लम था कि क्वीन ई एट चेक आके सी एट मार रहा था, मतलब आपको बिशप ई सिक्स खेलना पड़ेगा जहाँ पे आप क्वीन सी थ्री आ सकते हो। और ये एक पोजीशन थी जहाँ पे एक्चुअली व्हाइट जो है वो थोड़ा सा स्लाइटली बेटर रहता कंपेयर टू जो क्वीन डी थ्री मारा था उन्होंने। बहरहाल उन्होंने गेम में क्वीन डी थ्री मारा, रुक इंटू ए टू, अब बी टू पे भी प्रॉब्लम है, knight D two, bishop to F five, bishop E four. अब बिशप ई फोर के बाद एक बात जरूरी थी कि इसमें अगर आपका फियंचेटो बिशप चला जाता है तो किसी भी प्रकार से इस डायगोनल में प्रॉब्लम नहीं रहेगा। और अभी भी ब्लैक के पास दो पॉन है क्वीन साइड में, जबकि व्हाइट के पास एक ही पॉन है और उस पर थ्रेट भी है। सो यहाँ पे बिशप ई फोर मारा, knight into E four, queen E six, E four पे फिलहाल थ्रेट है, नाइट सी थ्री खेला और रुक इंटू बी टू मार दिया। हालांकि इस पोजीशन में अभी आप देखें तो भले ही ब्लैक एक पॉन अप है, लेकिन वो इतना इजी भी नहीं है क्योंकि ये पॉन डबल है और अगर इनमें से कोई भी एक पॉन मर जाता है तो भी वो जीतना इतना आसान नहीं है। मतलब ये ऑल इन ऑल मैं बोलूंगा कि इक्वल पोजीशन ही लग रहा है फिलहाल। रुक बी वन खेला यहाँ पे, rook into B one, rook into B one and rook D eight. अब यहाँ पे आप देखिए कि एक्चुअली बी सिक्स मर रहा है, लेकिन इसमें बहुत सारे ट्रिक्स थे। मतलब बीच में एक जगह ऐसे लग रहा था कि कोई भी अच्छा प्लेयर होता, ऑब्वियसली ding liren बहुत ज्यादा स्ट्रांग है तो वो ऐसे ट्रिक्स में नहीं फंसेंगे, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। लेकिन इसमें बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स थे। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ इसमें कि अगर आप जैसे क्वीन एफ थ्री आप जा रहे हो तो क्वीन एफ थ्री में, हालांकि क्वीन ई थ्री भी एक ऑप्शन था उनके पास और वो भी queen E three F E three के बाद वो भी एक पॉन डबल के साथ खेल सकते थे जिसमें बी सिक्स फोर्सफुली मर रहा था। लेकिन इसको हम देखें तो यहाँ पे डुबोव ने जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग एक आइडिया लगाया, रुक डी सेवन खेला उन्होंने। आ, क्योंकि रुक डी सेवन में हो ये रहा है, अगर आप बी सिक्स मारोगे इसमें तो आप सोचिए कि इसमें क्या थ्रेट्स आ सकते हैं। सो नाइट डी फोर आ रहा है इसमें, because इसमें एक्चुअली आपको यही खेलना पड़ेगा क्वीन ई थ्री फिर से, because और अगर आप कुछ खेलते हो जैसे कि क्वीन ई फोर आप खेलते हो तो डेफिनेटली इसमें प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। जैसे कि हम देखें कि एक्चुअली क्वीन बी सिक्स भी आ रहा है इसमें, queen B six, queen E eight, king H seven और क्वीन डी सेवन मारना पड़ेगा आपको, जिसमें कि फिर से ब्लैक के पास एक एक्स्ट्रा पॉन है और क्वीन एंडिंग में एक्चुअली ज़्यादा चांसेस रहेंगे कंपेयर टू रुक एंडिंग अगर आपके पास एक्स्ट्रा पॉन है तो। सो, यहाँ पर ये पोजीशन भी एक अच्छा खासा था उनके पास, एटलीस्ट ब्लैक होते हुए उन्होंने कोई भी चांस नहीं दिया था व्हाइट को यहाँ पे। लेकिन अगर हम देखें तो after queen F three rook D seven, यहाँ पे किंग जी टू खेला, क्योंकि बहुत जगह पे ट्रिक्स आ रहे थे, जैसे हमने देखा कि नाइट डी फोर आके नाइट इंटू ई टू जैसे थ्रेट्स आ रहे थे उसमें बहुत बार। और दूसरा प्रॉब्लम ये था, एक और इसमें दिक्कत आ रही थी कि जब रुक डी एट खेला था तो इसको एक्चुअली क्वीन बी फाइव एक मूव खेल सकते हैं, जिसमें may be knight D four आ सकता है। अगर आप क्वीन इंटू मारते हो तो maybe knight into knight into E two एक आ रहा है, जिसमें बहुत ही अच्छा ट्रिक था। अगर आप नाइट इंटू इसको मारते हो तो रुक डी वन चेक आ रहा है, ये एक बहुत ही अच्छा का यहाँ पे अवेलेबल था, बिकॉज आप king G rook into D one तो आप नहीं मार सकते हो बिकॉज बी सिक्स मर रहा है, लेकिन अगर आप ये मारोगे तो क्वीन ई फोर चेक आ रहा है जिसमें बी वन मर रहा है। सो, ये तो मुझे लग रहा था कि इसमें कोई भी फंस सकता था, मतलब बहुत अच्छा प्लेयर भी अगर हो और वो टाइम प्रेशर में है तो डेफिनेटली ऐसे मिस्टेक्स हो सकते हैं। सो, उस हिसाब से जो जो मूव्स डुबो दे रहे थे वो बहुत ट्रिकी थे। हालांकि गेम में रुक एफ थ्री के बाद, क्वीन एफ थ्री के बाद रुक डी सेवन खेला, किंग जी टू, और उन्होंने वो जो भी नाइट इंटू ई टू से रिलेटेड थ्रेट्स थे वो बंद कर दिए। नाइट ई फोर, अब एक अच्छी बात हो गई ब्लैक के लिए कि जब जैसे ही किंग जी टू पे आया है इस पूरे डायगोनल में हमेशा थ्रेट्स बनते रहेंगे, तो आपको क्वीन को सिर्फ यहाँ से हटाना है इस डायगोनल से, और फिर क्वीन सी सिक्स जैसे चेक हमेशा अवेलेबल रहेंगे। क्वीन ई फोर खेला यहाँ पे, और यहाँ पर एक्चुअली बहुत सारे मूव्स थे, नाइट सी फोर से लेकर बहुत सारे मूव्स थे एफ इसमें, लेकिन डुबो को शायद लग रहा था कि ये पोजीशन मैं जीतने के लिए भी खेल सकता हूँ, सो उन्होंने एफ फाइव खेला यहाँ पे, queen A four, king to H seven. ये स्वीडलर ने बहुत जल्दी, मतलब जब उन्होंने मूव खेला तो उसके पहले ही नोटिस कर लिया था कि एक्चुअली यहाँ पे किंग एच सेवन बहुत अच्छा मूव है और एक सेफ मूव भी है, और क्योंकि आपने एफ फाइव ऑलरेडी कमिट कर दिया तो इस पूरे डायगोनल में हमेशा आपको इश्यूज रहेंगे। क्वीन ए एट जैसे चेक हमेशा आ रहे हैं, तो ये एक सेफ वे है। सो क्वीन बी फाइव खेला यहाँ पे, बी सिक्स मर रहा है, नाइट सी फोर प्रोटेक्शन दिया उसको, रुक बी सिक्स फिलहाल थ्रेट है उस पर सी फोर पे, and finally went for rook C seven, जिसमें रुक सी सेवन के बाद व्हाइट ने क्वीन एक्सचेंज ऑफर कर दिया, क्योंकि क्वीन डी फाइव के बाद ऑब्वियसली इसमें लग रहा था कि अगर आप क्वीन इंटू डी फाइव मारते हो तो नाइट इंटू डी फाइव आ रहा है, और अगर आप उसके बाद रुक बी सिक्स या रुक सी सिक्स या रुक सी एट जाते हो तो एन ई सेवन आके एफ फाइव मर रहा है। सो इसमें प्रॉब्लम्स थे थोड़े। सो क्वीन सी सिक्स खेला बिकॉज अभी आप अगर इसको मारोगे तो रुक टेक्स मार के सब कुछ प्रोटेक्टेड है और कम से कम नाइट मैन्यूवरिंग इतना ईजिली नहीं हो रहा है। सो यहाँ पे क्वीन सी सिक्स मारा, rook C six, knight D five, knight to D six, और फिलहाल अभी सिंपल है कि आपको एक पॉन मिल रहा है बी सिक्स पे, और शायद उसके बाद मुझे लग रहा था कि ये आराम से ड्रॉ हो जाएगा और आर्मागेडन की तरफ भी जा रहा है पूरा ये मैच। लेकिन अगर हम इसको आगे देखें क्विकली।
तो नाइट ई सेवन खेला यहाँ पे, रुक सी सेवन, और एवरीबडी वाज एक्सपेक्टिंग कि यहाँ पे नाइट डी फाइव आके फिर से ये पोजीशन जो है रिपीट हो जाएंगी और ये आराम से ड्रॉ हो सकता है। हालांकि उन्होंने गेम में रुक सी सेवन के बाद रुक बी सिक्स मारा और यहाँ पे वैसे देखा जाए तो उनके पास एक पासर है जो कि आउटसाइड एक पॉन है और उसके बदले प्रेशर बना सकते हैं, लेकिन शायद ding liren को लग रहा था क्योंकि एफ फाइव वीक है and then white can go for H four H five और इसको हम अटैक कर सकते हैं, तो ये पोजीशन ब्लैक के लिए जीतना तो मुश्किल है, वाइट ही प्रेस कर सकता है इसमें। लेकिन वो इतना अच्छा नहीं रहा उनका डिसीजन और after rook into E seven, rook into D six, rook into E two मार दिया, जहां पे आप देख सकते हैं कि ब्लैक एक पॉन अप हो गया है। और अभी भी ये एक्सपेक्टेशन था कि ये अभी भी फिलहाल उतना विनिंग नहीं लग रहा है ब्लैक के लिए, क्योंकि ये रुक एंडिंग आराम से ड्रॉ बन सकती है। सो यहाँ पे रुक बी सिक्स खेला, rook E seven and finally H four. Idea is very clear कि व्हाइट जो है वो एच फाइव खेल के इस पॉन को अलग रखेगा और किंग को वो इम्प्रोवाइज करके इस पे अटैक करने आ सकता है। सो, यहाँ पे किंग जी सेवन खेला, H five, king to F seven, king F three, king to E eight, king F four. अब ब्लैक का आइडिया बहुत क्लियर था कि ब्लैक जो है वो किंग को not D seven, D eight और सी सेवन ला रहा है और बाद में इस पॉन को वो पुश कर सकता है। सो, एक बहुत ही क्लियर कट प्लान था उनके पास। रुक एफ सेवन खेला, एफ फाइव को प्रोटेक्शन देना जरूरी था, अननेसेसरी कोई पॉन देनी नहीं चाहिए इस पोजीशन में ब्लैक ने। किंग ई फाइव खेला, king D eight, rook B one and then king C seven. अब यहाँ पे भी उनको लग रहा था कि डुबोव को कि ये पोजीशन जीतना बहुत मुश्किल है, बशर्ते उन, उनके पास ये भी फीलिंग था आ, मन में कि ऐसा ना हो कि मैं यहाँ से कुछ हॉरिबल ब्लंडर कर दूं, और जैसे उन्होंने बोला था कि मुझे चाइनीज के अगेंस्ट इतना कंफर्टेबल नहीं लगता। हालांकि यही बोल बोल के उन्होंने फर्स्ट डे हरा दिया ding liren को, वो अलग बात है। लेकिन यहाँ पे रुक सी वन खेला चेक, और इस वक्त एक्चुअली बहुत कम टाइम था दोनों के पास, तो ding liren ने अननेसेसरी थोड़े चांसेस दिए ब्लैक को। और after king D seven, rook D one check दिया, king to C six, rook C one, king B four, king B five sorry, and then he went for rook B one. अब यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि जब तक ये पोजीशन था और किंग कट ऑफ था तो कोई जरूरत नहीं थी इस किंग को इन पॉन्स की तरफ लाने की, बिकॉज उसमें दिक्कत ये होगी कि आपका एफ टू या एच फाइव मर सकता है, जिसमें ब्लैक आराम से उसको कन्वर्ट करने की कोशिश कर सकता है। और ये बहुत ही एकदम अमेचरिश लग रहा था कि वो उसको आने दे रहे हैं उधर, खुद ही एंट्री दे रहे हैं चेक दे दे के, क्योंकि एंड गेम में नॉर्मली हम देखते हैं कि जहां तक जरूरत है अननेसेसरी चेक नहीं देने चाहिए, पर शायद ding liren को लगा होगा कि उस पोजीशन में उनके पास कुछ रिसोर्सेज हैं जहाँ पे वो होल्ड कर सकते हैं, बट वो एकदम बैकफायर किया उनको और वो पोजीशन जो है वो उतनी अच्छी नहीं मिली उनको। So after.
King B five rook B one check दिया उन्होंने और ये एक बहुत ही आ, मतलब ग्रॉस एरर था मुझे लगा यहाँ पे। बिकॉज़ यहाँ पे एक वेरिएशन हो सकता था जिसमें आप एफ फोर पे रख सकते हो और फिर आप किंग जो है वो ई सिक्स जाके इसको अटैक करो और अगर आप रुक एफ एट जाओगे तो रुक सी सेवन आ रहा है, अगर आप रुक और कहीं जाओगे सी सेवन एक्चुअली ऑप्शन ही नहीं है तो आपके पास एक ही ऑप्शन है, या फिर आप रुक एफ सिक्स आओगे तो वापस वो आ सकता है king E five and then again you have that idea. So ये एक कंटिन्यूएशन था उनके पास। हालांकि गेम में उन्होंने रुक बी वन खेल दिया और उसके बाद मुझे लगता है ये पोजीशन बहुत अच्छी आ गई थी ब्लैक को। किंग सी फोर खेला, rook C one check, king D three, then rook B one. अब ये पोजीशन बहुत मुश्किल है और uh, खासकर मुझे लग रहा है कि रुक बी वन उन्होंने इसलिए भी खेला था कि कुछ कंडीशंस में अगर ब्लैक एफ फाइव बी फाइव खेल देता है इसमें या बी फोर, तो फिर रुक बी सेवन आके वो जो रुक का पोजीशन है वो बहुत परफेक्ट है और उसमें वो ब्लैक के पास अच्छे खासे चांसेस हैं। किंग सी फोर खेला यहाँ पे, वापस से रुक चेक दिया, किंग टू डी थ्री, और यहाँ पे स्वीडलर बोल रहे थे कि क्यों रुक किंग ई टू नहीं गए वो जब पहले रुक बी वन खेला था तो। सो फाइनली उन्होंने स्वीडलर की बात मान ली, ऑब्वियसली उन्होंने बात नहीं कर सकते थे वो गेम के दौरे दौरान, लेकिन रुक बी वन के बाद उन्होंने किंग ई टू खेला। एक बार मिस्टेक करने के बाद उनको समझ आ गया होगा कि नहीं किंग ई टू मेरे लिए क्लियर कट विनिंग है। सो किंग ई टू खेला उन्होंने, king E six, rook F six check, और इसमें दिक्कत ये है कि सिर्फ चेक नहीं आ रहा है, इसके साथ बी सिक्स भी आ गया आगे। सो एक, एक घर पॉन पुश हो गया। मे बी ding liren को लगाऊंगा कि शायद अभी भी rook C one, rook C seven एक आ सकता है जिसमें आप इसको अटैक कर सकते हो, जो कि एक्चुअली हो रहा था बिकॉज यहाँ पे उन्होंने एक्चुअली एफ फोर खेला और ये एक फाइनल मिस्टेक था मुझे लगा गेम का, uh, क्योंकि सभी एनालिसिस में बता रहे थे कि यहाँ पे अभी भी आप किंग एफ फोर जैसे मूव जा सकते हो, या फिर आपके पास rook C one, rook C seven का भी प्लान है हमेशा। लेकिन यहाँ पे उन्होंने एफ फोर खेला गेम में, king to G three, rook C one now and then after B five. अब सबसे क्लियर बात हो गई है कि एक बार अगर रुक बी सिक्स आ जाता है तो इस पॉन को पुश करके आप एक पीस को टाइट डाउन रख सकते हो और उसके बाद किंग आपका ऑलरेडी इस uh, इन पॉन्स की तरफ है तो उसको आप मार के आराम से आप विन के लिए जा सकते हो। सो, यहाँ पे बी फाइव खेला, rook B one, rook B six, और ये एक बहुत डिसाइडिंग पोजीशन था अभी। King into F five, king into G three, सब कुछ यहाँ पे फोर्स लग रहा है। रुक जी वन चेक दिया यहाँ पे। अब एक्चुअली यहाँ पे भी उनके पास एक चांस था कि एटलीस्ट आप इसको फिक्स करके रखो, यानी पॉन्स, पॉन जितनी आगे बढ़ेंगी उतना ज्यादा दिक्कत होगी व्हाइट के लिए, तो उसको फिक्स करके रखो बिकॉज अभी आप अगर इसमें किंग एच फोर जैसे मूव जाते हो तो आपके पास किंग ई फाइव है और अभी भी ये मुश्किल ही लग रहा है बिकॉज आप अगर किंग इंटू एच फाइव मारते भी हो तो मे बी किंग डी फोर जैसे मूव आ रहे हैं जिसमें मुझे लग रहा है अभी भी प्रॉब्लम है ही इस पोजीशन में और ब्लैक आराम से कन्वर्ट करना ही चाहिए। लेकिन फिर भी उन्होंने जो मूव खेला रुक जी वन, वो कम्प्लीटली लॉस्ट ही लग रही थी। और इसके बाद किंग एफ़ टू खेल दिया उन्होंने। ऑफकोर्स कोई ज़रूरत नहीं थी किंग एच फाइव में जाने की। सो रुक इंटू जी टू मारा एंड देन पॉन पुश। अब प्रॉब्लम ये है कि आप रुक जी वन नहीं आ सकते हो, आप रुक इसको पीछे नहीं लगा सकते हो, सो आपको rook C eight, rook C C one, rook B one ऐसा कुछ खेलना पड़ेगा इस पॉन को प्रमोट होने से रोकने के लिए। सो रुक डी सेवन खेला यहाँ पे, B three, rook D two check. अब यहाँ पे आ, बड़ी मुश्किल थी एक्चुअली देखा जाए तो कोई अच्छी मूव ढूंढना। सो, अगर आप कोई भी मूव ढूंढोगे तो वो ज़्यादा में ज़्यादा ऐसा हो सकता है कि आप जहाँ पे आप दस मूव में हारने वाले हो वो पंद्रह मूव कर दे उसको, लेकिन डेफिनेटली ये पोजीशन अभी बचा नहीं सकते हो आप। तो किंग ई थ्री खेला यहाँ पे, rook B two, king to C three बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये रुक बहुत परफेक्ट पोजीशन में किंग को एंट्री नहीं दे रहा है कहीं पे, और किंग जो है सी थ्री आके इस पॉन को आराम से आप पुश कर सकते हो। सो किंग ई फाइव खेला यहाँ पे, king to C three, pawn rook to B one, king C two फिर से अटैक है, रुक एच वन बी टू। अब अब क्लियर कट है कि बी वन अगला मूव क्वीन बन रहा है और उसको कोई रोक नहीं सकता है। सो uh, मुझे लगता है डुबो एक वेरिएशन सजेस्ट कर रहे थे यहाँ पे, जहाँ पे रुक ए वन रुक ए एट का एक आइडिया था और उनको लगा शायद रुक ए वन को उनको रुक एच टू खेलना ही पड़ेगा और उस वक्त वो एक मूव और बचा लेंगे, क्योंकि उनको लग रहा था कि शायद एच फाइव कभी मार लें पहले ही तो अच्छी बात है, और किसी भी प्रकार से वो पोजीशन नहीं है जिसमें आपका पॉन जा रहा है और आपको रुक इस पॉन के लिए देना पड़े। सो, लेकिन यहाँ पे मुझे याद है स्विडलर ने बोला था कि ज़रूरी नहीं है कि रुक ए सिक्स को पहले ही हम या रुक एच टू खेलेंगे, जब रुक ए वन आएगा तब भी हम खेल सकते हैं। सो, अगर आप यहाँ पे एफ फाइव खेलो, maybe rook here, now you can play F six because rook A one को अब प्रॉब्लम ये है कि आप रुक एच टू चेक दोगे, अगर आप किंग सी थ्री आते हो, अब हम इसको मार सकते हैं रुक इंटू बी टू, और ये पोजीशन जो है वो अभी भी ड्रॉ हो सकती है। सो एक्चुअली रुक ए सिक्स का आइडिया इतना अच्छा नहीं था, हालांकि डुबो ने ये रियलाइज कर लिया कि हाँ रुक एच टू एक मूव बाद भी आ सकता है, सो वो वेरिएशन पॉसिबल नहीं था। बट उन्होंने जैसे ही गेम में किंग सी टू खेला था, रुक एच वन आया, B two, F five, pawn promote promote किया उन्होंने क्वीन, रुक टेक्स। अब इसको रुक टेक्स मारना बहुत जरूरी है बिकॉज आपको किंग को जल्दी से इधर लाना है, तो किंग को दूर करना अच्छी बात नहीं थी यहाँ से। सो यहाँ पे रुक इंटू बी वन मारा, F six, rook F one, king to E six. अब ये बहुत क्लियर था, ये पॉन एंडिंग में सिर्फ एक ही वेरिएशन देखना जरूरी था कि कभी ना कभी आपका लास्ट में जब एफ एट पे क्वीन बनेगा तो आप उसको rook into king into मार के किंग एफ सिक्स ला लो और फिर आप किंग जी फाइव आके इसको मार सकते हो जिसमें ये पॉन क्वीन बन रहा है। सो, इसको हम देखेंगे आगे क्विकली।
यहाँ पे किंग डी थ्री खेला F seven king to E four king E seven king E five यही मैं आपको पॉइंट बोल रहा था। और मुझे याद है कि जब एनालिसिस हो रहा था तो किसी कमेंटेटर ने ये भी पूछा था कि आपने ये पहले ही देख लिया था। मुझे लगता है यन गुस्ताफसन ने पूछा था कि आपने किंग एफ़ सिक्स पहले ही देख लिया था कि डुबो को। तो उन्होंने बोला हाँ ये बहुत नेचुरल है और अगर आपने नहीं भी देखा है तो ये ओनली वे है खेलने का तो उसमें कुछ ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। किंग ई एट खेला king E six F eight queen बना दिया बिकॉज़ आप उसको डायरेक्टली नहीं मार सकते हो इसमें। सो उन्होंने किंग यहाँ खेला takes rook into king into and then king F six हम क्विकली देख लेते हैं कि एक्चुअली उसमें कुछ फ़र्क हो रहा था क्या? जब उन्होंने यहाँ पे किंग ई एट खेला था तो। बिकॉज़ अभी आप अगर इसको मार दोगे तो मार के आप इधर जा सकते हो जिसमें ये आ रहा है, ये खेला तो ये आ रहा है और फाइनली ये एक्चुअली ड्रॉ हो जाएगा। राइट आप इसको जीत नहीं सकते हो। सो, यही एक दिक्कत थी कि किंग ई सिक्स जो है उसको आने के बाद इसको मारना पड़ेगा। और अभी आप जब किंग मतलब फ़ाइल चेंज करोगे आप डी फ़ाइल से एफ़ ई फ़ाइल से एफ़ फ़ाइल में जा रहे हो पर वो एट थ्रो से सेवन थ्रो नहीं आ पा रहा है। ये एक इम्पोर्टेंट फैक्टर था किंग पॉन एंडिंग का। और फाइनली यहाँ पे किंग ई एट के बाद किंग जी फाइव खेला king F seven king takes pawn king F six king G four और फाइनली इसमें कुछ पॉइंट नहीं है बिकॉज़ ये पॉन क्लियर कट प्रमोट हो रही है और क्वीन वो बनने के बाद ऑब्वियसली वो जीतने वाले हैं। बशर्ते इंटरनेट जो है वो कनेक्शन नहीं है और ding liren ऑफ़ कोर्स वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे। सो daniil dubov के लिए एक मुझे लगता है बहुत ही बड़ा एक मैच होगा जब उन्होंने किसी स्ट्रॉन्ग मतलब नंबर वन चाइनीज़ प्लेयर को हरा दिया, वो भी बेस्ट ऑफ़ फोर में। एक अच्छी बात है कि इस टूर्नामेंट में फॉर्मेट अलग है मतलब अभी भी वो बाहर नहीं हुए हैं, अभी भी उनके पास चांस है कम करने का ding liren के पास और ऑफ़ कोर्स नाकामुरा के पास भी। सो सेकंड जो डे है सेमीफाइनल का वो आज होने वाला है और उसके जो गेम्स होंगे उनको भी हम आगे चल के देखेंगे। तो और और दूसरी बात इस, इसका जो फाइनल जो अभी तक स्टैंडिंग है वो यही रहा था, आप देख सकते हैं इसमें सेमीफाइनल के बाद। चेस ट्वेंटी फोर पे हो रहा है मेनली ये टूर्नामेंट, लेकिन magnus carlsen का उसमें स्पॉन्सरशिप है और आ, मतलब ये पूरा जो टूर है उसमें। और एक बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव उन्होंने लिया है एज अ वर्ल्ड चैंपियन, उन्होंने चेस को भी और अच्छे से पॉपुलर कर रहे हैं। और जिस हिसाब से लॉकडाउन में सिर्फ़ एक ही मेजर स्पोर्ट है जो अभी भी हो रहा है ऑनलाइन, बाकी स्पोर्ट्स को उतना ज़्यादा है नहीं उनके पास ऑप्शंस। लेकिन अगर हम ओवरऑल हम बात करें तो ये बहुत बढ़िया हो रहा है सब कुछ और डेफिनेटली अगर अच्छे गेम्स होंगे तो उनको आपको चेक करना ही चाहिए। सो, मुझे लगता है आपको पसंद आया होगा ये। और आ, अगर हम आगे देखें तो आ, जो बाकी गेम्स बचे हुए हैं उनको भी हम कोशिश करेंगे कवर करने की। सो, अभी तक के लिए मुझे ये सही लग रहा है, ये वीडियो आपको हमेशा अवेलेबल है, आप जब भी चाहो आप वापस आके भी देख सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि कुछ बहुत फास्ट हो रहा है तो आप थोड़ा सा स्लोली भी आप उसको देख सकते हो, बोर्ड पे भी रख के आप उसको एनालाइज करेंगे तो अच्छी बात है। तो मिलेंगे फिर, बाय, थैंक यू.